हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रेम और आज लेकर आया हूं inverter वर्सेज UPS. दोस्तों इससे पहले मैंने दो पार्ट दे चुका हूं। एक video में दिया था inverter वर्सेज UPS, दूसरा पार्ट क्या था कि आपको कौन सा inverter और कौन सा बैटरी लेना चाहिए कोई भी computer के लिए, जो कि दोनों ही पार्ट का निचोड़ है। ये तीसरा पार्ट, ये फाइनल पार्ट है और तीसरा पार्ट है, इसमें सारा क्लियर आपका हो जाएगा। तो चलिए हम दिखाते हैं कि क्या यूज करता हूँ मैं और कैसे आप भी कर सकते हैं इसी तरीके से काम, और कोई भी बिजली चला जाए या कुछ भी हो तो आप ईजिली कोई भी काम ईजिली कर पाएंगे, ठीक है। बिजली चला जाए नहीं रहे, कोई भी टेंशन नहीं रहेगा आपको, इतना चीज अगर आप लगा लेते हैं घर में। तो चलिए देखते हैं कैसे मैंने यूज करता हूं। यहाँ पे मैं पहले बता दूं कि कितना एमएच का बैटरी यूज करता हूं, कितना वाट का inverter यूज करता हूं, उसके बाद आपको दिखाऊंगा मैं कितना computer इस पे यूज करता हूं और क्या-क्या चलाता हूं जिससे मेरा काम इस पे हो जाता है। तो चलिए दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे मैं पहले inverter के लिए दिखा दूं तो inverter जो है यहाँ पे देख पाऊंगा इको, यहाँ पे जो है 650 वाट का है, देख पाऊंगा इको 650 वाट का है। इसमें UPS सिस्टम दिया गया है, ठीक है। तो इसमें UPS सिस्टम दिया गया, बट ये क्या होता है इसमें प्रॉब्लम मैं बाद में बताऊंगा आपको क्या प्रॉब्लम होता है या नहीं होता है, कि आपको यही लेके रहना चाहिए। ये वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। उसके बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ पे स्टेबलाइजर, जो कि ये वोल्टेज को जो है बेसी कम बेसी करने के लिए रहता है, तो वो आपको जो है लेना या ना लेना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये एक केवी का जो है स्टेबलाइजर है और इसके अंदर कितना एमएच की बैटरी है उसे भी अभी दिखाते हैं आपको, ठीक है। तो इसको आराम से निकालते हैं और इधर से मैं आ जाता हूँ और इधर से निकालते हैं। यहाँ पे जो है आपको 90 एमएच की बैटरी दिख रहा होगा, 12 वोल्ट 90 ए एच, यानी 90 एम एच की बैटरी है। ये कोई भी कंपनी है, अलग बात है आप अच्छे कंपनी का यूज़ कीजिए। ये थोड़ा बहुत है मेरे इधर का ये कंपनी सही चलता है इसलिए मैंने इसका लिया हूँ। आप जो कोई भी अदर कंपनी का ले सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं 90 एम एच की बैटरी यूज़ करता हूँ और inverter जो है 650 वाट का यूज़ करता हूँ, ठीक है। आप जो चाहे आपकी मर्जी जैसा यूज कीजिए, मैं इस video में बस क्लियर करने वाला हूं कि आपको कौन सा यूज करना है। तो चलिए उधर दिखाते हैं आप सभी को। ये जो बोर्ड देख रहे हैं, ये बोर्ड जो है आपको दिख रहा होगा, ये यहाँ पे तार जो है ये inverter से आया है, ठीक है। वहां से inverter में से मैंने दो तार निकाला हूँ, जो कि एक दुकान पे मेरे चल जाता है और दूसरा जो है यहाँ पे रह जाता है, ठीक है। तो ये जो है इसी से मैं पूरे ही यहाँ पे देता हूँ काम, ठीक है। तो यहाँ पे पहले क्या है, यहाँ से जो है एक लगा हुआ है प्लग, यहाँ पे लगा हुआ है ये UPS का। मैं UPS भी यूज़ करता हूँ, मैं मतलब गलत वीडियो नहीं बना के बताऊंगा कि UPS आप ले या ना ले, ठीक है। तो ये जो है एक UPS है, फिंगर कंपनी का UPS है। इसमें जो है सिंगल computer चलता है, बट मैं इस पर दो computer चलाता हूँ। वो कैसे चलाना है वो आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो यहाँ पे मैं computer के बारे में बात करता हूँ। यहाँ पे जो है एक मैंने पूरा सेटअप देख पा रहा हूँ यहाँ पे computer का। इस पर एक होम थिएटर चलता है, ये UPS पे चलता है, ठीक है। यहाँ पे देख पाओगे एक बोर्ड मैंने लगाया हूँ, इसी से UPS से मैं चलाता हूँ, ठीक है। और इसमें जो है क्लियर चलता है। ये बड़ा वाला 22 इंची का मॉनिटर है, इस पर एक जो है अच्छा वाला जो है यहाँ एक अच्छा वाला जो है सीपीयू है, जो कि काफ़ी पावर कंज्यूम करता है। ये सारा सेटअप जो है इतना दूर का साढ़े तीन सौ यहाँ पे वाट का हो जाता है, समझे, साढ़े तीन सौ वाट का पूरा ही इतना दूर का है जो कि हो जाता है। तो यहाँ पे जो है सिंपली आप देख पा रहे मेरे इधर लाइन जो है बराबर कटते रहता है, अभी भी कट गया, देखिए बार बार कटता है आता है। तो उससे क्या होता था प्रॉब्लम, जो प्रॉब्लम होता था मैं बताता हूँ आपको। उसके बाद जो मैं यहाँ पे computer के बाद यहाँ पे यूज करता हूँ लैपटॉप, तो ये तो खैर बैटरी ज़्यादा खाता नहीं, आपको कम बिजली पे भी आपका ये चार्ज हो जाता है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। और ये मैं दूसरा computer यूज करता हूँ, यहाँ पे आप देख पा रहे तो ये तीसरा computer है, इसका मैं यूज़ करता हूँ, बट कभी-कभी करता हूँ, लेकिन बता दूँ आपको कि उसी UPS पे मैं करता हूँ। वो कैसे करता हूँ ये अभी बताता हूँ। तो ये जो है काफ़ी कम वाट का है, ज़्यादा वाट का नहीं है। ये जो है 25 वाट का मॉनिटर है और ये जो है कम से कम वाट का 80 से 80 90 वाट का, यानी 140 वाट में ये दोनों फड़िया जाता है। इसमें मैं कोई भी बाजा उजा का सिस्टम नहीं दिया, इस पर थंबनेल में बनाता था पहले, बट यहाँ पे कोई नहीं रहता, अभी ये बंद ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस दोनों पे काम होता है, तो ये तो सिंपली छोटा सा वोल्टेज से भी चल जाता है और लाइन रहे या ना रहे इसका कोई मतलब नहीं बनता है। तो मैं computer के लिए बात करूँ तो computer पर मैं कैसे यूज करता हूँ बता देता हूँ आपको। यहाँ पे जो है पहले UPS से यूज करता हूँ, ठीक है। तो UPS के बोर्ड से उस बोर्ड में मैं देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक बोर्ड लगा हुआ है, इस बोर्ड में देता हूँ जिससे वो चल जाता है, ठीक है। तो इस बोर्ड से चल जाता है वो, तो वो चल जाएगा एक बोर्ड से, तो उसका कनेक्शन मैं इसी UPS से देता हूँ, ठीक है, इसी UPS से देता हूँ। लेकिन UPS लोड उठा लेता है, बट लाइन कटने के बाद प्रॉब्लम हो जाता है। तो उसके लिए आपको एक चीज़ और रखना पड़ेगा। क्या चीज़, आपके पास बजट हो तो आप इधर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे जो है मैंने इसके थ्रू सब चीज़ चलाता हूँ, ठीक है। तो ये क्या करता है, उसका जो है बैटरी कंज्यूम नहीं कर पाता, इसके लिए वो दो computer क्या तीन computer भी चला देगा, ठीक है। लेकिन अगर ये नहीं रहेगा तो वो तीन computer नहीं चला पाएगा, फिर आपको लेना पड़ेगा थ्री computer वाला, ठीक है। तीन computer वाला जो है आपको लेना पड़ेगा। तो मैं इसलिए इसका यूज करता हूँ। और स्टेबलाइजर क्यों यूज करता हूँ आपको बता दूँ, ये स्टेबलाइजर इसलिए मैं यूज करता हूँ क्योंकि जो मेरे इधर वोल्टेज जो है बहुत फ्लक्चुएट करता रहता है, कभी 100 से ऊपर रहेगा, कभी 200 250 भी रह जाता है, कभी कभी 80 रहता है। तो इससे क्या करता हूँ मैं, खींच लेता हूँ अपना वोल्टेज। और इस inverter को चार्जिंग के लिए बहुत सारा वोल्टेज चाहिए, या फिर आप अगर UPS चलाना चाहते हैं तो 140 वोल्ट से नीचे चलेगा नहीं UPS, और inverter भी 120 वोल्ट से कम पे चार्जिंग नहीं उठाता है। तो इसलिए मुझे प्रॉब्लम होता था, इसलिए मैंने यहाँ पे स्टेबलाइजर यूज करता हूँ। अगर आपके इधर डेढ़ सौ से ऊपर हमेशा वोल्टेज रहता है तो आपको स्टेबलाइजर की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने बात करूँ पैसे की कि कितना पैसा खर्च हो जाता है इस सभी में, फिर से लाइन आया देख पा रहा लाइन आता जाता रहता है, मेरे इधर तो कोई भी टेंशन नहीं रहता है इसका, ये चीज़ मैंने लगा लिया हूँ। तो, तो यहाँ पे खर्चा कितना पड़ता है तो आपको देखिए तीन हज़ार रुपया में ये मिल जाता है आपको inverter, ठीक है। उसके बाद ये तो आपको लेना ना लेना वो आपके ऊपर निर्भर करता है। तो ये तीन हज़ार में ये हो गया। और ये नीचे में आपको जो बैटरी है वो साठ एम एच की आप ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा चलता है, साठ से अस्सी एम एच का बहुत ही अच्छा चलता है। ये मैंने लिया हूँ ज़्यादा एम एच का क्योंकि ज़्यादा काम रहता है, दुकान पर भी रहता है। तो आप जो है साठ से अस्सी एम एच तक का लेते हैं तो आपको पैंसठ सौ रुपया पड़ता है, तो यानी पंचानवे सौ रुपया हो गया, नौ हज़ार पाँच सौ ये हो गया। और एक UPS लेते हैं तो अच्छा वाला लीजिएगा तो 2000 लग जाएगा, ठीक है। तो मैंने लिया था, ये मुझे पड़ा था साढ़े सोलह सौ रुपया, ठीक है। ये फिंगर्स का अच्छा वाला है जो कि नेट पर आपको सत्ताईस सौ रुपया में दिखने को मिलता है, लेकिन मार्केट में जो है सोलह सौ मिल जाता है, तो आप वो ले लीजिएगा। तो यानी दस हज़ार के अंदर, दस हज़ार के अंदर आपके घर में एनी टाइम बिजली रहेगा, आपका computer एक मिनट के लिए भी स्विच ऑफ नहीं होगा। जैसे कि आप UPS नहीं यूज कीजिएगा ना तो आपको एक प्रॉब्लम क्या आता है, इसमें UPS मोड तो है, जैसे वोल्टेज नहीं रहेगा ना तो आपका ये काम ही नहीं करेगा। देखिए अभी मैं चेक कराता हूँ लाइव, देखिए UPS मोड में मैं देता हूँ, ये UPS मोड है, इस पर दो बार प्रेस करेंगे तो UPS मोड पे चलाएगा। देखिए यहाँ पे UPS मोड पे व्हाइट जलने लगा, आप देख पा रहे, लेकिन अभी चार्जिंग ये उठा रहा है, क्योंकि ये उठा रहा है वोल्टेज इसको मिल रहा है। अभी देखिए मैं वोल्टेज कम कर देता हूँ, ये चार्जिंग नहीं उठाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वोल्टेज मैं कम कर देता हूँ, देखिए ये लाइन है मेरे पास, वोल्टेज नहीं है, उसकी वजह से ये चार्जिंग नहीं उठा रहा है, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम रहेगा आपके घर में हमेशा। और आप अगर यूको मोड में चलाते हैं, ये यूको मोड है तो यूको मोड में चलाइएगा। देखिए अभी यूको मोड में करता हूँ मैं, देखिए यूको मोड में किया हूँ तो यहाँ पे देखिएगा चार्जिंग भी उठा लेगा मेन्स से, ठीक है। देखिए चार्जिंग उठा लिया, मैंने कुछ नहीं किया, यहाँ पे चार्जिंग भी उठा लिया, मेंस आ गया, ठीक है। तो यही इसका ये प्रॉब्लम रहता था। और मेरे इधर बिजली का प्रॉब्लम रहता था, ये क्या होता था कि यहाँ पे जो है मैं पहले फुल कर देता हूँ जितना वोल्टेज चाहिए मुझे, ठीक है। देखिए इस पर कितना भी कम कर दीजिएगा ये मेंस पे उठा लेता है। UPS लेने का एक ही वजह है आपको कि आपका जो होता है वोल्टेज जब कम रहेगा तो आपका ये inverter काम में नहीं आता है, और काम में जब inverter नहीं आता है तो क्या होता है, कभी-कभी आप यूको मोड में चलाइएगा तो यूको मोड में होता क्या है कि आपका जो लाइन आते ही आपका जो computer स्विच ऑफ हो जाता है, आपका लाइन आते हैं। और इसमें जो है एक चीज़ का मतलब रहता नहीं है कि आपका वोल्टेज कितना रहेगा, ठीक है। अगर आप स्टेबलाइजर लगा लेते तो ठीक है, नहीं तो आपका वोल्टेज क्या होता है कभी ज़्यादा आता है तो inverter के पास क्या रहता है कि वो जितना वोल्टेज आएगा आगे उतना सप्लाई करेगा, ये रोकता नहीं है वोल्टेज का। कभी कभी 300 भी वोल्टेज आ जाए तो आपका जो computer का मदरबोर्ड भी उड़ा देता है। लेकिन मैं ही कहता हूँ आपको यूज कीजिए ये, बट आप थोड़ा स्टेबलाइजर ले लीजिए या फिर UPS लीजिए, आपको दोनों में से कोई भी एक चीज़ जो है लेना तो पड़ेगा ही। अगर आप स्टेबलाइजर नहीं लेते तो UPS जरूर ले लीजिए, क्योंकि बहुत ही काम में आता है और आपका एक मिनट के लिए भी computer स्विच ऑफ नहीं होता है। तो उम्मीद है आपसे को ये वीडियो में सारा क्लियर हो गया होगा। क्लियर नहीं होगा तो कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं जवाब हमेशा देता हूं। इससे पिछले वीडियो में भी सभी को जवाब मिला था, इस वीडियो में भी मिलेगा। और आगे जो इसका पार्ट नहीं बनाना पड़े, उम्मीद है आप सभी को समझ में आ गया होगा इसी वीडियो में कैसे यूज करता हूँ। और चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching, Jai Hind, Vande Mataram.